हेलीकॉप्टर सिर्फ इंसान के लिए नहीं, प्रकृति के लिए भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिसका एग्जाम्पल है बॉम्बे बकेट ऑपरेशन। एंड इसका ही चर्चा आज हम पूरे वीडियो में करने वाले हैं। So hello everyone, KiteofKnowledge के यूट्यूब चैनल पे सबको स्वागत है। Nilgiri forest जो कि India के सबसे फेमस फॉरेस्ट में से एक है, उसमें चल रहा था फॉरेस्ट फायर, जिसको जंगल में आग लगना या दावानल भी बोला जाता है। तो इसीलिए इंडियन एयरफोर्स एक हेलीकॉप्टर जिसका नाम A F M I seventeen V five, इसका हेल्प से एक ऑपरेशन चलाए और ये ऑपरेशन का नाम ही बॉम्बे बकेट ऑपरेशन है। इंटरेस्टिंग पार्ट ये है कि कैसे ये ऑपरेशन कंप्लीट हुआ। हेलीकॉप्टर के साथ एक केबल अटैच करके नीचे एक कंटेनर रखा जाता है जिसमें पानी कैरी कर सके, एंड ये एक ही बार में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पानी को कैरी करके Nilgiri forest के ऊपर जहां आग लगा था डिस्पोज कर दिया। और ऐसे ही 16,000 लीटर पानी उस आग में डाला गया एंड फिर आग को काबू करना पॉसिबल हो पाया। सो बेसिकली जब कोई बहुत घने जंगल में आग लगता है एंड इंसान को वहाँ जाना पॉसिबल नहीं होता, तब ऐसा ऑपरेशन चलाना पड़ता है। तो बार-बार ऐसे फॉरेस्ट फायर होना India के लिए अच्छा तो बिल्कुल ही नहीं है, बट ये सबसे ज़्यादा होता है अगर कोई जगह पे तापमान या सूखापन ज़्यादा हो, जो कि ट्रॉपिकल रीजन में सबसे ज़्यादा देखा जाता है। और अभी क्लाइमेट चेंज के वजह से India के तापमान बढ़ता ही जा रहा है। तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, गुजरात, उड़ीसा ऐसे राज्य पे जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होता है वहाँ तो फॉरेस्ट फायर बहुत इजीली होता ही है। पर इस साल उत्तर पूर्वी या नॉर्थ ईस्टर्न जो जगह है जैसे कि मिजोरम, मणिपुर, आसाम, मेघालय, जहाँ अच्छा बारिश भी होता है वहाँ पे भी फॉरेस्ट फायर सबसे ज़्यादा हुआ है। सिर्फ मार्च 2024 में ही मिजोरम में 3738, मणिपुर में 1702, आसाम में 1652, मेघालय में 1252, इतना सारा फॉरेस्ट फायर का एक्सीडेंट हो चुका है। मेनली ये फॉरेस्ट फायर लाइटनिंग या बिजली के चमकने से होता है, बट कभी-कभी ये इंसान की गलती की वजह से भी हो सकता है। जैसे कि कोई छुट्टी एंजॉय करने फॉरेस्ट गए एंड वहाँ कैंप फायरिंग किया, पर इस आग को ठीक से बिना बुझाए वहाँ से चले गए, इससे भी हो सकता है फॉरेस्ट फायर। अगर कोई सिगरेट पी रहा है जंगल में और सूखे घास के ऊपर सिगरेट के आग गिर गए, उससे भी लग सकता है फॉरेस्ट फायर। तो इसके साथ हम आज के ये टॉपिक कंप्लीट करते हैं एंड ऐसे ही वीडियोस के लिए इस चैनल KiteofKnowledge के साथ जुड़े रहें एंड कमेंट करें, ज़रूर बताएं कि आप कभी फॉरेस्ट फायर एक्सपीरियंस किया या नहीं। Thanks for watching.